ईस पीडियो मां बात करने वाल है अगर तो यहां पर differentiation in time domain तो यहां पर differentiation in frequency domain तो यह property क्या कहती है उसको जानते हैं पहले अगर XT का Fourier transform X of Omega है ठीक है अगर मैं T से multiply करता हूं किसे T से Then क्या होता है उसका Fourier transform में क्या change आता है इधर क्या आजाता है J से multiply होता है ठीक है J से multiply और जो function होता X of Omega उसका derivative हो जाता ठीक है X of Omega तो property समझा है अगर मैं T से multiply करता हूं तो क्या होता है J से multiply और एक बार derivative अगर मैं T square से multiply करूंगा है तो J का square दो बार derivative ठीक है तो अगर मैं T square से multiply करूंगा X of T में तो Fourier transform में क्या फर्काएगा J का square हो जाएगा D upon D omega इसका क्या करेंगे दो बार derivative ठीक है X of Omega ठीक है अगर यही T चीज एंड टाइम समूची हो अगर एंड टाइम से multiply करूंगा इसमें क्या हो जाएगा फर्क आएगा देन क्या हो जाएगा F T J की पावर N हो जाएगा ठीक है J की पावर N और differentiation में कितने बार हो जाएगा N टाइम सो जाएगा ओमेगा की पावर N X of ओमेगा ठीक है तो इसी पर बेस देखते हैं कोशन तो हमें यह दे रखा इसका Fourier transform निकालना ठीक है हमें निकालना कि इसका इकी पावर माइनस 80 यूटी का Fourier transform तो अब यहाँ पर देखो T से multiply हो रही किसम में इकी पावर माइनस 80 यूटी में ठीक है तो मैं पहले आगर इकी पावर माइनस 80 यूटी का Fourier transform निकाम निम रहा तो मैं T से जब मल्टिप्लाइ कर दूँँगा तो इस फॉर्मूले के हिसाब से क्या करता हूँगा J से multiply और स्पंशन का derivative तो निकालते हैं एकी पावर माइनस 80 का जो Fourier transform होता है एकी पावर माइनस 80 यूओ और T का जो Fourier transform है वो कितना होता है 1 अपोन A प्लस J ओमेगा ठीक है यह सबको पता है जो X of omega उसका differentiation अगर मैं T क्या multiply कर दूंगा तब क्या आएगा ठीक है ध्यान रखो यह क्या है मेरा X of omega इस टाइम पर ठीक है किसे काम कर रहा X of omega का तो क्या हो जाओ जब T से multiply करूंगा तो J से multiply multiply वार differentiation of X of omega differentiation कितका X of omega यानि 1 upon A प्लस J omega इसी को solve करना पर हमें answer मिल गएगा ठीक है differentiation के बारे में सब जानते हैं तो T E की पावर माइनस A T U of T कि इसका transform क्या जाएगा देखो J क्या लगाएंगे यह तो सब कोशन ट्रूल लगा लेते हैं कोशन ट्रूल क्या कहता है F upon G यानि पहले डिनोमेटर का स्क्वार A प्लस J omega का स्क्वार ठीक है देन डिनोमेटर multiply by numerator का derivative numerator कितना 1 का कितना होता 0 ठीक है multiply by numerator 1 है जोकी और derivative of denominator denominator कितना A प्लस J omega एका तो 0 हो जाएगा और J omega का करूँगा तो कितना हो जाएगा कितना हो जाएगा omega के respect में तो कर रहे हैं तो एक इतना आ गया है यहांपर T E e की पावर माइनस A T U of T का जो Fourier transform है कितना आ जाएगा J कितना हो जाएगा हो जे की जे में करेंगे तो माइनस J स्कॉार हो जाएगा उपर A प्लस J omega का ठीक है जे स्कॉार की वेली कितनी होती है माइनस 1 तो लगा दो यहांपर T E की पावर माइनस A T U of T का जो Fourier transform है कितना हो जाएगा माइनस माइनस 1 J स्कॉार की वेली माइनस 1 होती है A प्लस J omega का whole square ठीक है माइनस 1 की उपर दो नहीं क्या हो जाएगा पिलस हो जाएगा T E की पावर माइनस A T U T इसका Fourier transform कितना जाएगा 1 upon A प्लस J omega का whole square ठीक है तो T E पावर माइनस A T UT का Fourier transform कितना आगा 1 upon A प्लस J omega का whole square बस इतना कुछ करना लेता है ठीक है डिफ्रेंशेशन तो हम पढ़ते आ रहें के लिए वंत किलास से तो डिफ्रेंशेशन मुईयद लगता नहीं कोई दिक्कत आने वाली ठीक है आप आप लोगों समझाया होगा फिलाल इस वीडियो में इतना ही अगर थैंक्यू में नेक्स्ट वीडियो में नेक्स पोपर तेक्साब